तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना 134 ए का रिज़ल्ट इस तरह से कैसे चेक कर सकते हैं। डायरेक्टली अपना रिज़ल्ट, कोई लिस्ट वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं है। लिस्ट आपके सभी के पास अवेलेबल होगी, बट उसमें एक अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर सर्च करना भी, उसमें भी काफ़ी लोडिंग लग जाती है, ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप direct अपना रिज़ल्ट कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक अवेलेबल है, वो आपने जो ओपन करना है। मैं इसको एक बार किसी भी ब्राउज़र में जो ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपको कुछ जो है ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपने जो स्टूडेंट रिजल्ट पे क्लिक करना है और रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, रजिस्ट्रेशन आईडी। रजिस्ट्रेशन आप आईडी आपको मिलेगी कहाँ पे, रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिलेगी अपने फॉर्म के ऊपर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये डालने के बाद आपने जो सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। ओटीपी सेंड होती ही अपने जो मोबाइल नंबर जो है रजिस्टर कराया था उस पर जो मैसेज आएगा, मैसेज डालने के बाद आपने जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका रिज़ल्ट आपके सामने होगा। तो दोस्तों, ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.